नमस्कार दोस्तों, तो हम लोग कंप्लीट कर रहे हैं घटना चक्र की पूरी की पूरी सीरीज और इस सीरीज में आज हम लोग बात करेंगे पॉलिटी के अंतर्गत घटना चक्र के 27 नंबर टॉपिक, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट की यहाँ पे हम लोग बात करेंगे। देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हर एक साल यहाँ से प्रश्न आता ही आता है, ऐसे परिस्थिति में इस टॉपिक को छोड़ा नहीं जा सकता है। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे यहाँ पे थ्योरी पोर्शन की और उसके तत्पश्चात लगभग 85 प्लस एमसीक्यू को भी हम लोग यहाँ पे सॉल्व करेंगे। तो मेरे साथ बने रहिए और लेक्चर शुरू करने से पहले, एमसीक्यू शुरू करने से पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, सब्सक्राइब करने के बाद ही आगे बढ़े। तो चलिए हम लोग यहाँ पे थ्योरी पोर्शन को बारी बारी से देखते हैं। भारतीय संविधान के तहत एकीकृत न्याय व्यवस्था की गई, जिसमें शीर्ष पर सर्वोच्च न्यायालय व उसके अधीन उच्च न्यायालय तथा अधीनस्थ न्यायालयों की श्रेणियां हैं। इसका मतलब कि सर्वोच्च न्यायालय सबसे टॉप पे, उसके अधीन उच्च न्यायालय हाई कोर्ट नंबर दो पे, अब उसके अधीन यहाँ पे अधीनस्थ जो भी न्यायालय यहाँ पे हैं, जैसे कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, सेशन कोर्ट और भी टाइप्स ऑफ कोर्ट होते हैं। न्यायपालिका की यह एकल प्रणाली भारत सरकार अधिनियम 1935 से ली गई है, क्योंकि 1935 में जो भी अंग्रेजों के द्वारा संविधान बनाया गया था वहीं से इस चीज़ को लिया गया है। भारत के सर्वोच्च न्यायालय का उद्घाटन 28 जनवरी 1950 को किया गया था। इसको संविधान बनने के बाद, संविधान के ठीक है लागू होने के बाद इसका भी उद्घाटन कर दिया 28 जनवरी 1950 को। भारतीय संविधान के भाग फाइव के अंतर्गत, अब ध्यान रखिएगा भाग कितना है, फाइव, इसके अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय से संबंधित प्रावधान अनुच्छेद 124 से एक में उल्लेखित है। अर्थात जितना भी रेंज है आर्टिकल 124 से 147 सारी ही बातों का इसमें उल्लेखित किया गया है। सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की कुल संख्या मुख्य न्यायाधीश सहित 31 है। अब देखिए 31 का मतलब ये नहीं है कि हमेशा ये जो सीटें होगी फुल होगी, कभी-कभी ठीक है इसमें दो चार पाँच यहाँ पे कम भी हो सकता है। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति यहाँ पे राष्ट्रपति करते हैं। अब ध्यान रखिएगा सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं। अब इसमें काफ़ी कंट्रोवर्सी है, खासकर कॉलेजियम सिस्टम को लेके। मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति तथा अन्य न्यायाधीशों एवं उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की यहाँ पे सलाह के बात करता है। मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति। अब देखिए यहाँ पे ऐसे बहुत सारे जो कार्य होते हैं खासकर इस संसदीय व्यवस्था में, तो राष्ट्रपति क्या करता है कि मंत्रिपरिषद अर्थात प्रधानमंत्री से सलाह लेता है। लेकिन यहाँ पे क्या है कि जब चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की जब भी यहाँ पे बात करती है, मुख्य न्यायाधीश की जब भी यहाँ पे बात आती है, तो राष्ट्रपति क्या करता है यहाँ पे कि अन्य न्यायाधीश एवं उच्च न्यायालयों के न्यायाधीश की सलाह के बात करता है। यहीं पे थोड़ा सा कंट्रोवर्सी हो जाती है, समस्या हो जाती है। ऑलरेडी न्यायपालिका और विधायिका में समस्याएं उत्पन्न होने लगती है। इस तरह अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति भी होती है। इसी प्रकार से एक एक न्यायाधीश की नियुक्ति ऐसे ही होती है। अन्य न्यायाधीश की नियुक्ति में देखिए मुख्य न्यायाधीश का परामर्श आवश्यक है। इसके परामर्श के पश्चात ही राष्ट्रपति बाकी अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति करता है। सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश बनने के लिए किसी व्यक्ति को भारत का नागरिक होना चाहिए। उसे किसी उच्च न्यायालय का कम से कम पाँच वर्ष के लिए यहाँ पे न्यायाधीश होना चाहिए, या उसे उच्च न्यायालय या विभिन्न न्यायालयों में मिलाकर दस वर्ष तक यहाँ पे वकील होना चाहिए। तब यहाँ पे एक्सपीरियंस की बात की जा रही है। राष्ट्रपति के विचार में वह कानून का ज्ञाता हो। सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश होने के लिए संविधान में न्यूनतम आयु का कोई यहाँ पे स्पष्ट उल्लेख नहीं किया गया है, जिससे कि बाकी अन्य ठीक है पदों के लिए किया गया है। सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि संसद यहाँ पे कर सकती है। कौन कर सकती है? संसद कर सकती है। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को राष्ट्रपति शपथ दिलाते हैं। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश राष्ट्रपति को संबोधित कर अपना पद त्याग सकते हैं। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश संसद की सिफारिश पर राष्ट्रपति द्वारा यहाँ पे हटाए भी जा सकते हैं। जब इस प्रकार हटाए जाने हेतु संसद द्वारा उसी सत्र में ऐसा सम, सम, मतलब संबोधन किया गया हो। इस आदेश को संसद के दोनों सदनों के विशेष बहुमत यानी सदन की कुल सदस्यता का बहुमत तथा सदन के उपस्थित एवं मत देने वाले सदस्यों का दो तिहाई का यहाँ पे समर्थन पर प्राप्त एकदम होना चाहिए। तो यहाँ पे विशेष बहुमत की यहाँ पे बात की जा रही है टू बाई थ्री परसेंट, अर्थात सदन में उपस्थित टू बाई थ्री अर्थात सेवेंटी फाइव प्रतिशत। न्यायाधीशों को हटाने का आधार उनका दुर्व्यवहार या सिद्ध कदाचार होना चाहिए। इस शक्ति के तहत सर्वोच्च न्यायालय द्वारा केंद्र व राज्य दोनों स्तरों पर देखिए विधायी व कार्यकारी आदेशों की संवैधानिकता की यहाँ पे जांच की जाती है। अधिकारित पाए जाने की स्थिति में इन्हें अविधिक, असंवैधानिक, थोड़ा ब्लर हो गया है, ठीक है, आप लोग ध्यान से देखिए, असंवैधानिक और अवैध घोषित किया जा सकता है। उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश की सेवानिवृत्ति की आयु यहाँ पे 65 वर्ष है, अर्थात 65 वर्ष के बाद ठीक है अगर उम्र हो जाती है तो फिर वो पद मुक्त हो जाएगा। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश का वेतन संसद द्वारा निर्धारित होता है। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश सेवानिवृत्ति के बाद भारत के किसी भी न्यायालय में यहाँ पे वकालत नहीं कर सकता है। अब ध्यान रखिएगा, ऐसे कुछ प्रावधान होते हैं कि एक बार इस प्रक्रिया से गुजरने के बाद एक बार वो सेवानिवृत्त हो जाए तो फिर वो दूसरा कोई पद यहाँ पे धारण नहीं करेगा। लेकिन अगर आप लोगों ने राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग पढ़ा होगा तो उसमें सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के ऑलरेडी सेवानिवृत्त वहाँ पे जज भी होते हैं जो उसके प्रमुख होते हैं। अनुच्छेद 127 के तहत सर्वोच्च न्यायालय के किसी सत्र के लिए न्यायाधीशों का कोरम पूरा करने हेतु तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति की जाती है। सर्वोच्च न्यायालय में संविधान के निर्वचन से संबंधित मामले की सुनवाई के लिए न्यायाधीशों की संख्या कम से कम पाँच होनी चाहिए। इसे संविधान पीठ के रूप में अभिहित किया जाता है। संविधान के अनुच्छेद 129 के अनुसार उच्चतम न्यायालय अभिलेख न्यायालय है, उसे अपने अवमान के लिए दंड देने की शक्ति है। अभिलेख न्यायालय का अर्थ है कि इसका सभी निर्णय का साक्ष्यात्मक मूल्य होता है। अनुच्छेद सॉरी अनुच्छेद 131 में केंद्र और राज्यों के बीच दो या अधिक राज्यों के बीच तथा भारत सरकार और किसी राज्य या राज्यों और दूसरी ओर एक या अधिक अन्य राज्यों के बीच होने वाले विवादों का निर्णय करने की सर्वोच्च न्यायालय की शक्ति मूल अधिकारिता के अंतर्गत आती है। अनुच्छेद 132 से 136 के बीच इसके तहत सर्वोच्च न्यायालय के अपीलीय क्षेत्राधिकार का उल्लेख किया गया है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 136 के अंतर्गत अपील के लिए उच्चतम न्यायालय की विशेष इजाज़त लेना जरूरी है। अनुच्छेद 137 के अंतर्गत निर्णय या आदेशों का उच्चतम न्यायालय द्वारा देखिए पुनर्विलोकन किया जा सकता है। अब यहाँ पे रिव्यू, ठीक है, अर्थात अगर कोई भी नीचे का कोर्ट विदिन यहाँ पे हाई कोर्ट भी क्यों ना हो तो फिर उसकी दोबारा यहाँ पे, ठीक है, जांच, अर्थात इसको जुडिशियल रिव्यू बोला जाता है, बिल्कुल ही यहाँ पे किया जा सकता है। भारतीय संविधान में न्यायिक पुनर्विलोकन का आधार विधि का शासन है। अब विधि का शासन का कहने का मतलब बिल्कुल यहाँ पे कानून का शासन है। अगर इसको कोई भी उल्लंघन करता है तो उसमें दंड का भाव जुड़ जाता है। संविधान की व्याख्या करने का अंतिम अधिकार सर्वोच्च न्यायालय को है। सर्वोच्च न्यायालय को भारतीय संविधान का संरक्षक तथा अभिवाहक कहा जाता है। अनुच्छेद 143 के अंतर्गत राष्ट्रपति विधि या तथ्य के व्यापक महत्व के प्रश्न पर सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श ले सकता है।
सर्वोच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र को बढ़ाने का अधिकार संसद को है। देश के किसी न्यायालय में चल रहे मामला वाद को अन्यत्र भेजने का अधिकार सर्वोच्च न्यायालय को है। बिल्कुल सर्वोच्च न्यायालय कर सकता है। भारतीय संविधान के आधारिक संरचना के सिद्धांत का सर्वोच्च न्यायिक व्याख्या है। संविधान के अनुच्छेद 141 के अनुसार सर्वोच्च न्यायालय द्वारा घोषित विधि भारत के सभी न्यायालयों पर आबद्धकारी होती है। केशवानंद भारती बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पे, ठीक है, पूरी तरीके से जो डिसीजन दिया गया। 1973 मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने संविधान के मूल ढांचे का सिद्धांत प्रतिपादित किया और आप लोगों को ध्यान होगा कि इसमें आर्टिकल 31 के तहत जो फंडामेंटल राइट में संपत्ति के अधिकार को रखा गया, तो इसमें क्या किया गया कि इसमें प्रस्तावना का सहारा लिया गया और बोला गया कि इस प्रस्तावना के संपत्ति का अधिकार है, मानव अधिकार के रखने के यहाँ पे खिलाफ है, और उस संपत्ति के अधिकार को विधि का अर्थात कानूनी अधिकार बना दिया गया, फंडामेंटल राइट से हटा दिया गया। अर्थात अभी आर्टिकल 31 अभी एकदम खाली है, इसमें कुछ भी अभी, ठीक है, मेंशन नहीं किया गया, उसको हटा ही दिया गया है। इसका मतलब कि विधि का, ठीक है, पूरी तरीके से अगर अधिकार दिया गया, कानून का अधिकार दिया गया, संपत्ति का अधिकार, तो एक उसको विधिवत प्रक्रिया के द्वारा उसे छीना भी जा सकता है। तो डीपीएसपी के लिए बहुत ज़रूरी था और इसीलिए वो किया गया। आइए अब यहाँ पे कुछ प्रश्नों को हम लोग सॉल्व करते हैं। पहला ही प्रश्न है, भारत में उच्चतम न्यायालय का उद्घाटन किस तिथि में हुआ था? तो 26 जनवरी 1900, ठीक है, उनचास को संविधान का, ठीक है, एक तरीके से लागू होना था, इम्प्लीमेंटेशन होना था। और देखिए उसके जस्ट बाद, ठीक है, 28 जनवरी 1950 को यहाँ पे जस्ट, ठीक है, साल भर के अंदर में ही यहाँ पे उसका उद्घाटन कर दिया गया। भारत के सर्वोच्च न्यायालय की स्वीकृति क्षमता क्या है? अभी देखिए इसको 1992 में पूछा हुआ था, ठीक है, और तो अभी अगर देखा जाए तो 31 है, वैसा कोई यहाँ पे ऑप्शन नहीं है, ध्यान रखिएगा। सर्वोच्च न्यायालय में एक मुख्य न्यायाधीश के अतिरिक्त कितने न्यायाधीश होते हैं? तो इसमें भी थोड़ा समस्या है, मुख्य न्यायाधीश के अतिरिक्त कितने न्यायाधीश होते हैं? तो 31 हम लोगों ने देखा हुआ था, तो इसमें भी कोई ऑप्शन नहीं है। देखिए यहाँ पे जितना भी नहीं है, इसका मतलब कि आयोग ने इस प्रश्न को स्टार मार्क किया है। नेक्स्ट, भारत के उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की वर्तमान स्वीकृति संख्या है, अब इसमें दिया है 31, ठीक कर सकते हैं हम लोग।
मंत्रिमंडल के फरवरी 2008 में लिए गए निर्णय के अनुसार सरकार उच्चतम न्यायालय में जजों की संख्या में वृद्धि करेगी, बिल्कुल करेगी। इस निर्णय के अंतर्गत भारत के मुख्य न्यायाधीश को छोड़कर उच्चतम न्यायालय में जजों की संख्या तब यहाँ पे कितनी हो जाएगी? तो अब देखिए यहाँ पे वैसे परिस्थिति में यहाँ पे संख्या जो हो जाएगी 26 न्यायाधीश। भारत के सर्वोच्च न्यायालय की यहाँ पे स्थापना हुई थी, कब हुई थी? भारतीय संविधान के द्वारा उसकी स्थापना की गई थी और उसमें 1935 के अधिनियम का सहारा लिया गया था। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही नहीं है? सर्वोच्च न्यायालय का गठन 1950 में हुआ था। अब देखिए यहाँ पे, ठीक है, बिल्कुल करेक्ट है, 1950 में ही हुआ था, 28 जनवरी 1950 को। सर्वोच्च न्यायालय देश की उच्चतम अदालत है जिसमें अपील की जाती है, बिल्कुल सही है। सर्वोच्च न्यायालय कोर्ट मार्शल को छोड़कर अन्य किसी भी उच्च न्यायालय अदालतों की सुनवाई कर सकता है। देखिए सर्वोच्च न्यायालय है, किसी भी प्रकार की मामला की ये सुनवाई कर सकता है, चाहे वो सैनिक संबंधी कोर्ट मार्शल की बात क्यों ना हो। पूछ रहा है कौन सही नहीं है, यही सही नहीं है, ध्यान रखिएगा, ठीक है, यही सही नहीं है। नेक्स्ट, भारत के उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि करने की शक्ति किसमें निहित है? ये शक्ति किसमें निहित है? ये है विधि आयोग में, ध्यान रखिएगा, विधि आयोग में। नेक्स्ट, सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपना पद त्याग सकता है पत्र लिखकर, यह किसको पत्र लिखेगा? अब ध्यान रखिए किसको पत्र लिखेगा, इसको आपको समझने की जरूरत है। तो वो पत्र यहाँ पे लिखेगा राष्ट्रपति को, उसको पत्र लिखना पड़ेगा आर्टिकल इसमें 124 2 क के अनुसार। उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश किस प्रकार यहाँ पे हटाए जा सकते हैं? राष्ट्रपति के द्वारा हटाया जा सकता है और नियुक्त भी राष्ट्रपति के द्वारा ही किया जाएगा। नेक्स्ट, यहाँ पे देखिए नोट बहुत इम्पोर्टेंट है। महाभियोग इम्पीचमेंट शब्द का प्रयोग केवल राष्ट्रपति को हटाने के लिए किया जाता है, अर्थात जब भी महाभियोग की बात किया जाए तो फिर वो सिर्फ और सिर्फ केवल राष्ट्रपति के लिए प्रयोग होगा। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश डैश डैश के बाद भारत के राष्ट्रपति द्वारा हटाए जा सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे हटाए जा सकते हैं तो संसद में महाभियोग प्रस्ताव पारित होने के बाद भारत का राष्ट्रपति हटाया जा सकता है। नेक्स्ट, सर्वोच्च न्यायालय में सेवानिवृत्ति की आयु कितनी है? 65 वर्ष, ठीक है, रखा गया है। उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों का वेतन का निर्धारण कैसे किया जाता है? उसका निर्धारण संसद के द्वारा किया जाता है। भारत के उच्चतम न्यायालय की स्वायत्तता की रक्षा हेतु प्रावधान है, कौन से प्रावधान है इसमें थोड़ा सा हम लोग देखते हैं।
उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति करते समय भारत के राष्ट्रपति को भारत के मुख्य न्यायाधीश से विचार विमर्श करना पड़ता है। पहला ही स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट है। दूसरा है, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों को केवल भारत के मुख्य न्यायाधीश द्वारा हटाया जा सकता है, केवल, ऐसा कुछ भी नहीं है। तीसरा, न्यायाधीशों का वेतन भारत की संचित निधि पर आरोपित होता है, जिस पर विधानमंडल को अपना मत देना नहीं होता है। बिल्कुल यहाँ पे देखिए ये भी करेक्ट है। चौथा है, भारत के उच्चतम न्यायालय के अफसरों और कर्मचारियों की सभी नियुक्ति सरकार द्वारा भारत के मुख्य न्यायाधीश से विचार विमर्श के बात करती है। ऐसा कुछ भी नहीं है। इसमें राष्ट्रपति का रोल इम्पोर्टेंट होता है, विधायिका का रोल इम्पोर्टेंट होता है, अर्थात मंत्रिपरिषद का रोल इम्पोर्टेंट होता है। चार गलत है, करेक्ट उत्तर हो जाएगा सिर्फ और सिर्फ ए। नेक्स्ट, सेवानिवृत्ति होने के पश्चात सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश वकालत कर सकते हैं। कहाँ पे वकालत कर सकते हैं? देखिए यहाँ पे सर्वोच्च न्यायालय के दिया है, इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा किसी भी न्यायालय में सेवानिवृत्त होने के बाद वे नहीं कर सकते हैं। भारत के सर्वोच्च न्यायालय के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति करता है। कौन करता है? विधि मंत्री करता है। ध्यान रखिएगा, कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति विधि मंत्री करता है। भारत के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? तो अभी हम लोगों ने यहाँ पे देखा हुआ था, यहाँ पे हो जाएगा राष्ट्रपति। देखिए यहाँ पे विधि मंत्री यहाँ पे नहीं दिया हुआ है, तो फिर कौन हो जाएगा? राष्ट्रपति यहाँ पे हो जाएगा। नेक्स्ट, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति की जाती है राष्ट्रपति के द्वारा। कब किया जाएगा? वो होगा सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश से परामर्श के साथ ही इसको किया जाएगा। नेक्स्ट 19 नंबर, सर्वोच्चतम न्यायालय में तदर्थ एडहोक न्यायाधीशों की नियुक्ति होती है। कब यहाँ पे होती है? न्यायालय के किसी सत्र के लिए न्यायाधीशों का यहाँ पे कोरम नहीं होता है। करेक्ट उत्तर हो जाएगा डी। नेक्स्ट 20 नंबर, भारतीय संविधान में तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति का प्रावधान है। सर्वोच्च न्यायालय में इसका प्रावधान है। सर्वोच्च न्यायालय के उस मंडल में जो सर्वोच्च न्यायालय में जजों की नियुक्ति की अनुशंसा से संबंधित है, इसमें सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीशों के अतिरिक्त कुछ अन्य वरिष्ठ न्यायाधीश होते हैं। ऐसे न्यायाधीश जो इस मंडल के सदस्य होते हैं, इसकी संख्या के बारे में पूछा जा रहा है। इसकी संख्या होती है चार। इसकी संख्या चार होती है। उच्चतम न्यायालय में संविधान के निर्वाचन से संबंधित मामले की सुनवाई करने के लिए न्यायाधीशों की संख्या कम से कम कितनी होनी चाहिए? यहाँ पे पाँच, एटलीस्ट कम से कम यहाँ पे पाँच होनी ही चाहिए। तो ध्यान रखिएगा संविधान के निर्वाचन से संबंधित मामलों के लिए।
केंद्र और राज्य के बीच होने वाले विवादों का निर्णय करने की भारत के उच्चतम न्यायालय की शक्ति किसके अंतर्गत आती है? मूल अधिकारिता के अंतर्गत आती है। 24 नंबर, निम्नलिखित में से कौन उच्चतम न्यायालय का आरंभिक आधिकारिकता में यहाँ पे आते हैं? कौन आरंभिक अधिकारिता में आते हैं? भारत सरकार तथा एक या अधिक राज्यों के बीच का विवाद है, बिल्कुल करेक्ट है। संसद के किसी भी सदन या राज्य विधानमंडल में हुए चुनाव पर विवाद, ऐसा नहीं है। भारत सरकार तथा किसी संघ राज्य क्षेत्र के बीच का विवाद, ये भी इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। दो या अधिक राज्यों का विवाद, ये अब यहाँ पे करेक्ट स्टेटमेंट हो जाएगा। तो इसीलिए यहाँ पे जो बातें बताया जा रहा है कि उच्चतम न्यायालय की आरंभिक, ध्यान रखिएगा अब शब्द लगा है आरंभिक अधिकारिता में आते हैं, पहला और चौथा करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे 24 का सी। नेक्स्ट, उच्चतम न्यायालय द्वारा आज तक की दूसरी सबसे बड़ी खंडपीठ किस केस में बनी? अब देखिए दूसरी पूछ रहा है, ना कि पहली पूछ रहा है। पहला बना था केशवानंद भारती में, दूसरा बना है गोलकनाथ केस में, बहुत ये भी इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं, ठीक है, केशवानंद भारती में अभी तक का सबसे बड़ा जो बेंच बैठा हुआ था तेरह न्यायाधीश, जिसमें सात छः के, ठीक है, बहुमत से इसको पारित किया गया। उसके बाद यहाँ पे दूसरा जो बना हुआ था गोलकनाथ बना पंजाब राज्य उन्नीस सौ सड़सठ में, इसमें ग्यारह न्यायाधीश थे, इसमें केशवानंद भारती नहीं है। और पूछ भी रहा है आज तक की दूसरे सबसे बड़ी खंडपीठ। निम्नलिखित में से किस वाद में उच्चतम न्यायालय ने संविधान के मूल ढांचे का सिद्धांत का प्रतिपादित किया था? उस केस का नाम है केशवानंद भारती। निम्नलिखित में से किस वाद में भारतीय संविधान के मूलभूत ढांचे की अवधारणा प्रतिपादित की गई थी? अब यहाँ पे देखिए कह रहा है कि संविधान के मूलभूत ढांचे की अवधारणा प्रतिपादित की गई थी। केशवानंद भारती होता तो आप झट से लगा देते, और केशवानंद भारती में ही किया गया है, ऑप्शन है नहीं, वो उत्तर हो जाएगा उपयुक्त में से कोई नहीं। संविधान के निर्वचन के बारे में विधि के सारवान प्रश्न से संबंधित वाद पर विचार करने के लिए उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या कम से कम कितनी होनी चाहिए? तो इसमें कम से कम इसमें जो न्यायाधीशों की संख्या होनी चाहिए पाँच होनी ही चाहिए। निम्नलिखित में से किस वाद में उच्चतम न्यायालय ने यह धारणा व्यक्त की कि मूल अधिकार व्यक्ति को जैसा उसे सबसे अच्छा लगे उस तरह अपनी ज़िंदगी की रूपरेखा तैयार करने के लिए सक्षम बनाते हैं? इसको किया गया था गोलकनाथ बनाम स्टेट ऑफ पंजाब में। इसमें आप ठीक है गरिमापूर्ण जीवन जीने के अधिकार को लेकर बहुत बड़ा लंबा चौड़ा डिबेट हुआ था।
नेक्स्ट, वाद एवं उस वाद में उच्चतम न्यायालय की व्यवस्था के त्रुटिपूर्ण युग्म को यहाँ पे पहचानिए। थर्टी नंबर है यहाँ पे, कौन सा गलत है? इंदिरा साहनीवाद, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए चिकनी परत, क्रीमी लेयर परत की बात की गई थी, बिल्कुल सही है। विशाखावाद, अपने कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न से कामकाजी महिलाओं के संरक्षण के लिए विशाखा गाइडलाइन आप लोगों ने नाम सुना होगा महिलाओं के लिए। मेनका गांधी वाद में आर्टिकल 14, 19 और 21 परस्पर अपवर्जी नहीं है, बिल्कुल करेक्ट है। चौथा है, अब यही करेक्ट होगा, मैंने मैंने ठीक है, कह रहा है कि त्रुटिपूर्ण युग्म को पहचानिए। बेला बनर्जीवाद, विदेशी यात्रा का अधिकार दैहिक स्वतंत्रता का भाग है, ये गलत हो जाएगा, ठीक है, तो करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे डी। यहाँ पे विकल्प डी का युग्म त्रुटिपूर्ण है। बेला बनर्जीवाद पश्चिम बंगाल भूमि विकास एवं नियोजन अधिनियम 1948 से संबंधित है। विदेश यात्रा का अधिकार दैहिक स्वतंत्रता के भाग के रूप में उच्चतम न्यायालय द्वारा मेनका गांधीवाद में माना गया था। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संवैधानिक विवाद में सर्वोच्च न्यायालय के अपीलीय क्षेत्राधिकार से संबंधित है? ये था अनुच्छेद 134 ए को मिलाकर अनुच्छेद 132 को पढ़ना। नेक्स्ट 32, संविधान की व्याख्या से संबंधित सभी विवाद सर्वोच्च न्यायालय के पास लाए जा सकते हैं। सभी विवाद सर्वोच्च न्यायालय के पास लाए जा सकते हैं, इसके अपीलीय क्षेत्राधिकार के अंतर्गत ये सब आता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित कथनों पर विचार करके बताइए कि इनमें से कौन सा एक यहाँ पे सही है। कौन सा एक सही है? यह मूल अपीलीय और परामर्श संबंधी क्षेत्राधिकार रखता है, यही करेक्ट स्टेटमेंट है। 34, भारत के सुधारात्मक याचिका उच्चतम न्यायालय में निम्न अनुच्छेद के अंतर्गत दाखिला की जा सकती है। इस अनुच्छेद के अंतर्गत इसका दाखिला किया जा सकता है, तो उसमें करेक्ट उत्तर हो जाएगा 142 के अनुसार, ठीक है, यहाँ पे दाखिला किया जा सकता है। संविधान का कौन सा अनुच्छेद उच्चतम न्यायालय को उसके द्वारा दिए गए निर्णय अथवा आदेश के पुनर्विलोकन हेतु अधिकृत करता है? कौन सा? अनुच्छेद 137। उच्चतम न्यायालय द्वारा सुनाए गए निर्णय या दिए गए आदेश के पुनर्विलोकन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन यहाँ पे सही है? कौन सा कथन सही है? उच्चतम न्यायालय को अपने राज्य द्वारा सुनाए गए निर्णय या दिए गए आदेशों का पुनर्विलोकन करने की शक्ति प्राप्त है। नेक्स्ट, भारत में न्यायिक पुनरीक्षण का अर्थ क्या है? तो भारत में देखिए न्यायिक पुनरीक्षण का अर्थ है विधियों और कार्यपालिक आदेशों की संवैधानिकता के विषय में प्रख्यापन करने की न्यायपालिका का अधिकार। उन्हें कहने का मतलब यही है, जुडिशियल रिव्यू की यहाँ पे बात की जा रही है। पूरी तरीके से सुप्रीम कोर्ट को ये अधिकार है।
नेक्स्ट 38, न्यायिक पुनर्विलोकन का अर्थ यह है कि वह सर्वोच्च न्यायालय को सभी प्रकरणों पर अंतिम अधिकार प्राप्त होता है, गलत है। राष्ट्रपति के विरुद्ध दोषारोपण यहाँ पे कर सकता है, ध्यान रखिएगा, राष्ट्रपति के विरुद्ध दोषारोपण कर सकता है, बिल्कुल ये सही है जुडिशियल रिव्यू में। न्यायिक पुनर्विलोकन में न्यायालय को निम्नलिखित अधिकार है, कौन से अधिकार है? यदि कोई कानूनी आदेश संविधान के विपरीत हो तो उसे असंवैधानिक घोषित कर सकता है, बिल्कुल ये करेक्ट स्टेटमेंट है, एकदम कर सकता है। नेक्स्ट, न्यायिक पुनर्वलोकन प्रचलित है कहाँ पे? तो भारत में तो प्रचलित है ही, ठीक है, और साथ में यूएसए में भी प्रचलित है। करेक्ट उत्तर हो जाएगा डी। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत न्यायालय द्वारा संसद की कार्यवाहियों की जांच करना प्रतिबंधित किया गया है? उसमें कौन सा आर्टिकल का प्रयोग किया गया है? अनुच्छेद 122 का प्रयोग किया गया है। नीचे दो स्टेटमेंट दिया गया है, कथन है दूसरा यहाँ पे, ठीक है, अभी कथन है और दूसरा यहाँ पे कथन है। भारत में न्यायिक पुनरीक्षण का क्षेत्र सीमित है, ठीक है, न्यायिक पुनरीक्षण का सत्य क्षेत्र सीमित है, बिल्कुल सही है, हर एक एरिया में नहीं है। जैसे कि संसदीय व्यवस्था के अंतर्गत जो भी लोकसभा राज्यसभा में जो भी, ठीक है, वहाँ पे सदन में आ, काम चल रहा है उसका जुडिशियल रिव्यू नहीं किया जा सकता है। दूसरा, भारतीय संविधान में कुछ उधार की वस्तुएं हैं, बिल्कुल सही, उधार के मतलब दूसरे देशों से यहाँ पे लिया गया है, लेकिन यहाँ पे ए और आर दोनों सत्य है, लेकिन जो आर है ए का सही स्पष्टीकरण नहीं कहा कर रहा है कि जो ये न्यायिक पुनर्वीक्षण है, ठीक है, ये उधार की वस्तुएं, ठीक है, नहीं है। नेक्स्ट, कोई भी संविधान कानून भारतीय सर्वोच्च न्यायालय द्वारा असंवैधानिक घोषित किया जा सकता है। ये कब घोषित किया जा सकता है? तो विधि के समक्ष समानता का अधिकार को भाग तीन से हटाकर संविधान में अन्यत्र अगर कहीं रखता है तो करेक्ट उत्तर हो जाएगा इसका बी। 44 नंबर, भारतीय संविधान में न्यायिक पुनरावलोकन का आधार है, क्या है? तो विधि का शासन, ध्यान रखिएगा, विधि का शासन। संविधान की व्याख्या करने का अंतिम अधिकार किसके पास है? बहुत आसान जवाब, सुप्रीम कोर्ट, सर्वोच्च न्यायालय के पास है। भारतीय संविधान का संरक्षक कौन है? सर्वोच्च न्यायालय है। भारतीय संविधान का संरक्षक किसे कहा गया? सर्वोच्च न्यायालय को। निम्नलिखित में से कौन भारत के संविधान का अभिरक्षक है? यहाँ पे कौन अभिरक्षक है? भारत का उच्चतम न्यायालय है। भारतीय संविधान का अभिभावक तत्व निहित है, किसमें निहित है? सर्वोच्च न्यायालय में निहित है। नेक्स्ट, उच्चतम न्यायालय से कानूनी मामलों पर किसको परामर्श लेने का अधिकार है? किसको? राष्ट्रपति को परामर्श लेने का अधिकार है।
उच्चतम तथा उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति तथा स्थानांतरण के लिए परामर्श के प्रक्रिया के संबंध में राष्ट्रपति ने उच्चतम न्यायालय को एक अभिदेशन दिया है। इसमें यहाँ पे दिया हुआ है, इसका करेक्ट उत्तर है खंड व अनुच्छेद 143 के अंतर्गत। विधायी शक्तियों की संघीय सूची में समाविष्ट किसी विषय के संबंध में भारत के उच्चतम न्यायालय के अधिकार क्षेत्र को बढ़ाने का अधिकार दिया गया है। किसको दिया गया है? तो वो अधिकार दिया हुआ है, ठीक है, भारत के संसद को दिया गया है। भारत के सर्वोच्च न्यायालय का क्षेत्राधिकार किसके द्वारा बढ़ाया जा सकता है? संसद द्वारा, ठीक है, कोई भी विधि बनाकर किया जा सकता है। उच्चतम न्यायालय की परामर्शी अधिकारिता के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे सही नहीं है? तो थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। उच्चतम न्यायालय के लिए यह बाध्यकारी है कि वह राष्ट्रपति द्वारा निर्देशित किसी भी मामले में अपना मत व्यक्त करे, बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है। दूसरा, परामर्श अधिकारिता की शक्ति के अधीन प्राप्त किसी निर्देश पर उच्चतम न्यायालय के पूर्ण पीठ यहाँ पे सुनवाई कर सकता है, ध्यान रखिएगा। सॉरी, यहाँ पे ठीक है, थोड़ा सा पहला स्टेटमेंट देखो, पूछ रहा कौन कथन सही है। उच्चतम न्यायालय के लिए यह बाध्यकारी है कि वह राष्ट्रपति द्वारा निर्धारित किसी भी मामले में अपना व्यक्त मत करता। देखिए बाध्यकारी एक, ठीक है, शब्द यहाँ पे लगाया गया है, ठीक है, तो ये उच्चतम न्यायालय के लिए बाध्यकारी क्या है? नहीं है, ध्यान रखिएगा। राष्ट्रपति अगर कोई परामर्श दे संविधान से संबंधित चीज़ों को उच्चतम न्यायालय मानने के लिए बाध्य नहीं है, इसलिए पहला स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। दूसरा, परामर्शी अधिकारिता की शक्ति के अधीन प्राप्त किसी निर्देश पर उच्चतम न्यायालय के पूर्ण पीठ की सुनवाई करती है, बिल्कुल करेक्ट है। परामर्श अधिकारिता के अधीन प्राप्त निर्देशों पर व्यक्त किया हुआ उच्चतम न्यायालय का मत सरकार पर बाध्यकारी नहीं होगा, बिल्कुल ये भी सही है। तीसरा है, उच्चतम न्यायालय को उसकी परामर्शी अधिकारिता की शक्ति के अधीन एक बार में केवल एक ही निर्देश भेजा जा सकता है। एक बार में केवल एक ही बार यहाँ पे दिया हुआ है, ऐसा नहीं है, इसीलिए करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे सी, ध्यान रखिएगा सी, चौवन का हो जाएगा सी। नेक्स्ट, भारत के सर्वोच्च न्यायालय का परामर्श दात्री अधिकारी से प्रयुक्त होता है कि वह सार्वजनिक महत्व के कानूनी या तथ्यात्मक मामलों में राष्ट्रपति को परामर्श दे सकता है, बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है। भारत का उच्चतम न्यायालय कानून या तथ्य के मामले में राष्ट्रपति को परामर्श देता है। कब परामर्श देता है? तभी जब वह इसे परामर्श के लिए कहता है, फोकट का ज्ञान नहीं बांटना है।
संविधान के अंतर्गत उच्चतम न्यायालय से विधि के प्रश्न पर राय लेने का अधिकार किसको है? ये जो राय लेने का अधिकार है राष्ट्रपति को है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत का उच्चतम न्यायालय भारत के राष्ट्रपति को विधि अथवा तथ्यों के विषयों पर सलाह देता है। कब ये सलाह देता है, ध्यान से देखते चलिए, ठीक है। वो यदि वह ऐसी कोई सलाह मांगता है तभी ये सिर्फ और सिर्फ केवल यहाँ पे दो होगा। गुजरात में विधानसभा के चुनाव वर्ष 2002 को स्थगित करने के चुनाव आयोग के निर्णय की अधिमान्यता पर उच्चतम न्यायालय की राय जानने के लिए राष्ट्रपति ने उच्चतम न्यायालय से अनुरोध किया कि भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया। तो आपको पता होगा गुजरात, ठीक है, गोधरा कांड में जब वहाँ इलेक्शन का समय था तो ये घटना होने के बाद चुनाव आयोग ने, ठीक है, मतलब निष्पक्षता को ध्यान में रखते हुए इसको कुछ महीनों के लिए टाल दिया था। तो इसका जो कह रहा है कि राष्ट्रपति ने उच्चतम न्यायालय से क्या क्या रिक्वेस्ट किया कि भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत ये किया गया है, इसको भाई हमें बताने की कष्ट किए कष्ट किया जाए। उच्चतम न्यायालय ने बोला भाई ये आसान है, 143 के अनुसार ही किया गया है। भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सर्वोच्च न्यायालय द्वारा संविधान का अनुल्लंघनीय मौलिक ढांचा घोषित किया गया है? अनुल्लंघनीय तो कौन किया गया है? अनुच्छेद 32, अनुच्छेद 226, अनुच्छेद 227। करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे ए। नेक्स्ट, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत सर्वोच्च न्यायालय भारतीय नागरिकों के मौलिक अधिकारों की सुरक्षा करता है? वो है यहाँ पे आर्टिकल 32, भीमराव अंबेडकर के द्वारा इसको संविधान की आत्मा बोला गया। सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीश नियुक्ति होने के लिए व्यक्ति को कम से कम कितने वर्ष उच्च न्यायालय का एडवोकेट यहाँ पे होना पड़ेगा? कितने वर्ष एडवोकेट होना पड़ेगा? तो इसका ठीक है करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे 10 वर्ष होना ही चाहिए। हाल ही में नियुक्त सुप्रीम कोर्ट के निम्नलिखित न्यायाधीशों में से कौन इससे पहले किसी उच्च न्यायालय का न्यायाधीश यहाँ पे नहीं था? कौन नहीं था? एल नागेश्वर राव नहीं था। मैं भारत के संविधान के प्रति सच्चा विश्वास और सच्ची निष्ठा रखूंगा, भारत की संप्रभुता और अखंडता को बनाए रखूंगा, अपने पद के कर्तव्यों का निर्वहन करूंगा, संविधान और कानून की रक्षा करूंगा। यह शपथ ली जाती है। कब ये शपथ ली जाती है? भारत के मुख्य न्यायाधीश के द्वारा ली जाती है। निम्नलिखित में से कौन से मामले उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय की अधिकारता में आता है? अधिकारता में आता है मूल अधिकारों का परिवर्तन। देश के किसी भी न्यायालय में चल रहे वाद को अन्यत्र भेजने का अधिकार किसके पास है? वो अधिकार यहाँ पे जो है सर्वोच्च न्यायालय के पास है।
हाल ही में उच्चतम न्यायालय के प्रवासी पंचाट निर्धारण अधिनियम उन्नीस सौ तिरासी को संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत केंद्र का पावन कर्तव्य के उल्लंघन पर असंवैधानिक घोषित किया था? 2002 में देखिए इसको यहाँ पे पूछा भी गया है। तो किसके तहत? अनुच्छेद 355 के अंतर्गत। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। संसद भारत के उच्चतम न्यायालय की अधिकारिता को विस्तारित नहीं कर सकती क्योंकि उसकी अधिकारिता वही है जो संविधान ने प्रदान की है। ऐसा कुछ भी नहीं है, धूमधाम से विस्तार कर सकता है। पहला स्टेटमेंट गलत है। उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय के अधिकारी और सेवक संबंध मुख्य न्यायमूर्ति द्वारा नियुक्त किए जाते हैं और इन न्यायालयों का प्रशासनिक व्यय भारत की संचित निधि पर यहाँ पे भारित होता है। और एक उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय के अधिकारी और सेवक संबंध मुख्य न्यायमूर्ति द्वारा नियुक्त किए जाते हैं। बिल्कुल ये स्टेटमेंट ठीक है, ये भी इनकरेक्ट है। तो करेक्ट उत्तर हो जाएगा ना तो ए और ना तो दो। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। देखिए 2008 में पूछा गया है, उस समय का जो भी करंट सिनारियो था। न्यायमूर्ति बी आर कृष्ण अय्यर भारत के मुख्य न्यायमूर्ति थे। बिल्कुल करेक्ट, ठीक है, स्टेटमेंट यहाँ पे नहीं है। न्यायमूर्ति बी आर कृष्णा अय्यर भारत के मुख्य न्यायमूर्ति थे, इनकरेक्ट। न्यायमूर्ति बी आर कृष्णा अय्यर भारतीय सिविल सेवा में लोकहित याचिका पी I L के प्रजनकों में से एक माने जाते हैं। ये बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है। पी I L है, ठीक है, पब्लिक इन्वेस्टिगेशन लेजिस्लेशन इसको बोला जाता है। केवल और केवल यहाँ पे दो। भारत की संविधान के मूल संरचना के सिद्धांत का स्रोत है, वो कौन सा स्रोत है? इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा न्यायिक व्याख्या। सुप्रीम कोर्ट कैसे इसकी व्याख्या करता है। 71 भारत का सर्वोच्च न्यायालय एक अभिलेख न्यायालय है। इसका आशय है, क्या इसका आशय है कि इसके सभी निर्णय का साक्ष्यात्मक मूल्य होता है और इस पर किसी भी न्यायालय में प्रश्न चिन्ह नहीं लगाया जा सकता है। भारत के नीचे दिए गए न्यायालयों में से किन्हें अभिलेख न्यायालय माना जाता है? किन्हें अभिलेख माना न्यायालय यहाँ पे माना जाता है? उच्च न्यायालय एवं उच्चतम न्यायालय को माना जाता है। भारत के सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय के संबंध में निम्न में से कह रहा है पहला कि क्या सही है। सर्वोच्च न्यायालय को अपने निर्णय को परिवर्तित करने का अधिकार है। बिल्कुल यहाँ पे करेक्ट स्टेटमेंट है, परिवर्तित कर सकता है। उच्चतम न्यायालय मामलों की सुनवाई नई दिल्ली में करता है, परंतु किसी अन्य स्थान पर भी सुनवाई कर सकता है। किन परिस्थितियों में कर सकता है? राष्ट्रपति के अनुमोदन से वो कर सकता है।
निम्नलिखित में से कौन चौथी महिला जज है जिन्हें अप्रैल 2010 में भारत के उच्चतम न्यायालय में नियुक्त किया गया है? बहुत इंपॉर्टेंट है, अभी भी ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उसका नाम है यहाँ पे जस्टिस ज्ञान सुधा मिश्र। ध्यान रखिएगा, जस्टिस ज्ञान सुधा, ठीक है, मिश्रा। टीडीएसटी के निर्णय को चुनौती दी जा सकती है। कब चुनौती दी जा सकती है? केवल सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी जा सकती है। जनहित याचिका की शुरुआत किसके द्वारा किया गया? तो इस याचिका को शुरुआत किया गया न्यायिक पहल के द्वारा, ताकि अधिक से अधिक लोगों को न्याय मिल सके। पीआईएल क्या है? अब देखिए यहाँ पे उसका फुल फॉर्म ही मैंने, ठीक है, अभी मैंने बताया हुआ था 78 का पब्लिक, ठीक है, इंटरेस्ट लिटिगेशन इसको बोला जाता है, ठीक है, तो पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन। जनहित याचिका पीआईएल कहाँ पर प्रस्तुत की जाती है? पीआईएल प्रस्तुत किया जाएगा उच्च न्यायालय और सुप्रीम कोर्ट में। लोकहितवाद की संकल्पना का उद्गम देश है, कौन सा ऐसा देश है? वो है यूएसए। नेक्स्ट, सितंबर 2003 में न्यायालय के एक निर्णय से भारतीय समाज में महिलाओं की स्थिति प्रतिष्ठित हुई। वह न्यायालय है, वो कौन सा न्यायालय है? भारत का सर्वोच्च न्यायालय। किस कानून के अंतर्गत यह विहित है कि भारत के उच्चतम न्यायालय की संपूर्ण कार्यवाही अंग्रेजी भाषा में होगी? ऐसा कौन सा कानून है? भारतीय संविधान का अनुच्छेद 348 के द्वारा। ध्यान रखिएगा, भारत की कोई, ठीक है, नेशनल भाषा नहीं है, बल्कि राजकीय भाषा के रूप में हिंदी मौजूद है। नेक्स्ट, उच्चतम न्यायालय ने निम्नलिखित में से किस मामले में पाया कि केंद्रीय अन्वेषण शाखा एक पिंजरा बंद यहाँ पे तोता है? कौन सा ऐसा मामला था? कोयला आवंटन घोटालावाद, घोटालावाद। समझ में आ रहा है ना आप लोगों को? सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्ट सीबीआई को देखिए यहाँ पे बोल दिया। नेक्स्ट 85 नंबर लास्ट यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने किस वर्ष में न्यायाधीशों की नियुक्ति के लिए कॉलेजियम व्यवस्था को अपनाया हुआ था? वो व्यवस्था था, ठीक है, 2004 को इसको अपनाया गया था। तो ठीक है फ्रेंड्स, पूरा का पूरा हम लोगों ने आज सुप्रीम कोर्ट प्लस उससे संबंधित थ्योरी प्लस एमसीक्यू को देख लिया। उम्मीद है आप लोगों के सीरीज पसंद आ रहा होगा। आ रहा है तो इसे लाइक मारिए, शेयर भी कीजिए एंड thanks for watching. जय हिंद।